Hello friends, good evening. मैं Deepak Sahu CGPSC handwritten notes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम मेंस आंसर राइटिंग का तिरालीसवां दिन का मॉडल आंसर देखने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का पहला प्रश्न से। आप सभी निकाल लीजिए जो भी आप लिखे हैं और साथ ही साथ चेक करते जाइए। आज कुछ छात्रों का रजिस्ट्रेशन हुआ है, उनको बता देता हूँ। आज जिस समय आपको MODEL-ANSWER मिल रहा है रात को नौ बजे, उसी प्रकार आपको रात को नौ बजे प्रतिदिन MODEL-ANSWER मिलेगा। सुबह नौ बजे इसका प्रश्न इसी चैनल में वीडियो के माध्यम से आपको प्रश्न दिया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि समय पर आपको पूरी जानकारी मिल जाए। सोमवार से लेकर शुक्रवार तक आपको MODEL-ANSWER से चेक करना है। शनिवार को आप जो लिखे रहेंगे उसका फीडबैक दिया जाएगा। तो लिखते रहिए और MODEL-ANSWER से चेक करते रहिए। शनिवार को जो मेगा टेस्ट आयोजित होगा उसमें आप सभी का फीडबैक दिया जाएगा। इस बार मेगा टेस्ट में केवल आपका दर्शन शास्त्र विषय रहेगा, केवल दर्शन शास्त्र। प्रीलिम्स वाले छात्र जो मेंस आंसर राइटिंग ग्रुप में हैं, उनका कहना था कि सर अभी हम दर्शन शास्त्र अध्ययन नहीं किए हैं, नहीं आप जो आने वाले विषय है लोक प्रशासन जो हम सोमवार से प्रारंभ करने वाले थे उसका भी अध्ययन नहीं किए हैं। तो कोशिश कीजिए आप कि जो सब्जेक्ट हमारे प्रीलिम्स में हो, जो प्रीलिम्स के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो, उस विषय को मेंस आंसर राइटिंग में शामिल कीजिए। तो चलिए आप लोग जैसा चाहें उसी तरह से हम मेंस आंसर राइटिंग का कार्यक्रम है उसको आगे बढ़ाएंगे। तो दर्शन शास्त्र तो प्रारंभ हो चुका है, तो यह आपका कंटिन्यू रहेगा। जो लोक प्रशासन सोमवार से प्रारंभ करने वाले थे उसके स्थान पर छत सॉरी भारत का इतिहास प्रारंभ करेंगे, क्योंकि छत्तीसगढ़ का इतिहास हम मेंस आंसर राइटिंग कर चुके हैं। इसके अलावा प्रीलिम्स की कक्षाएं भी हो चुकी है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी भारत के इतिहास जो अभी तक दर्शन शास्त्र विषय में नहीं लिख रहे थे मेंस आंसर राइटिंग, आप भारत के इतिहास के साथ ही साथ दर्शन शास्त्र को लिखिएगा। तो सभी तैयार रहिएगा, जो मेंस का अध्ययन कर चुके हैं वे छात्र भी, और जो फ्रेशर बच्चे हैं जो मेंस का तैयारी कर रहे हैं और प्रीलिम्स की तैयारी कर चुके हैं, तो आप सभी भारत का इतिहास कल से अध्ययन प्रारंभ कर दीजिएगा। अभी आप सभी लाइव चैट में नहीं बोल रहा हूँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपका जो भारत का इतिहास है प्राचीन इतिहास से प्रारंभ करेंगे कि आधुनिक इतिहास से, ठीक है। तो चलिए, आज का पहला प्रश्न था स्थित प्रज्ञ के लक्षण क्या हैं। प्रश्न क्या था? स्थित प्रज्ञ के लक्षण क्या है। आइए देख लेते हैं स्थित प्रज्ञ के लक्षण।
सभी लिखे होंगे, उम्मीद करता हूं। स्थित प्रज्ञ, दुख प्राप्त होने पर भी दुखी ना होना, सुख के प्रति निरपेक्ष भाव रखना, राग, क्लेश, क्रोध, भय नष्ट होना, सुख की प्राप्ति पर अति प्रसन्न न होना, इंद्रियों को उसके विषय शक्तियों से हटाना, और छठवां है आपका सभी संवेदनाओं से हटकर परमात्मा में स्थिर रहना। ये आपका स्थित प्रज्ञ के लक्षण थे। स्थित प्रज्ञ क्या है, कल के प्रश्न में आपको दिया गया था, रिवाइज करना चाहें तो सुन लीजिए। गीता में स्थित प्रज्ञ अवधारणा दी गई है। ऐसे व्यक्ति जो सभी कामनाओं का त्याग करता है, आत्मा को आत्मा में स्थिर रखता है, स्वयं को परम ब्रह्म जान लेता है, उसे ही स्थित प्रज्ञ कहा गया है। ये आपका स्थित प्रज्ञ का परिभाषा था, लक्षण वाले प्रश्न में आज दिया गया था। तो पहला एक बार और देख लीजिए, दुख प्राप्त होने पर भी दुखी ना होना। दूसरा है सुख के प्रति निरपेक्ष भाव रखना। तीसरा राग, क्लेश, क्रोध, भय नष्ट होना। चौथा है सुख की प्राप्ति पर अति प्रसन्न न होना। पांचवा है इंद्रियों को उसके विषय शक्तियों से हटाना। और छठवां है सभी संवेदनाओं से हटकर परमात्मा में स्थिर रहना। तो ये रहा आज का पहला प्रश्न का MODEL-ANSWER। चलिए, आप सभी को दूसरा प्रश्न दिया गया था, स्वधर्म क्या है। तो आपको स्वधर्म के बारे में बताना था, न कि उसके अंतर्गत जो वर्ण निर्धारित किया गया है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इसके बारे में। तो प्रश्न को पहले समझिए, क्या पूछा था आपसे, स्वधर्म के बारे में। तो स्वधर्म में आपको वर्ण विभाजन नहीं करना था, जो वर्ण का निर्धारण आप लोग किए हैं उस तरह से नहीं लिखना था, ठीक है। चलिए, वैसे अच्छा लिखे थे। आइए देखते हैं स्वधर्म के बारे में। गीता के अनुसार प्रकृति के तीन गुण सत, रज, तम। प्रकृति के तीन गुण सत, रज, तम। प्रत्येक मनुष्य में ये तीनों गुण कम या अधिक मात्रा में विद्यमान होते हैं। क्या है सत, रज और तम, आपको कल प्रश्न में दिया जाएगा, उसके बाद आप सभी को बताया जाएगा।
व्यक्ति को अपने सारे कार्य इन्हीं गुणों से उत्पन्न प्रवृत्ति एवं रुचि के अनुसार करता है। इनसे ही किसी व्यक्ति के स्वधर्म एवं वर्ण का निर्धारण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इसका निर्धारित किया जाता है। इस तरह गीता में वर्ण का निर्धारण मनुष्य की प्रवृत्ति और गुणों पर आधारित है, न कि जन्म पर। व्यक्तियों को उसके गुण के सॉरी उसके वर्ण के अनुसार कार्य करने के निर्देश हैं, जिसे उनका स्वधर्म कहा गया है। ये आपका रहा स्वधर्म के बारे में जो आप लिखे हैं, ब्राह्मण के बारे में, क्षत्रिय के बारे में, वैश्य के बारे में, शूद्र के बारे में। यह आपका वर्ण का निर्धारण है जो आप लिखे थे। एक बार और देख लीजिए स्वधर्म क्या है। तो गीता के अनुसार प्रकृति के तीन गुण हैं, सत, रज, तम। प्रत्येक मनुष्य में ये तीनों गुण कम या अधिक मात्रा में विद्यमान होते हैं। व्यक्ति को अपने सारे कार्य इन्हीं गुणों से उत्पन्न प्रवृत्ति एवं रुचि के अनुसार करता है। इनसे ही किसी व्यक्ति के स्वधर्म एवं वर्ण का निर्धारण जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र का किया जाता है। इस तरह गीता में वर्ण का निर्धारण मनुष्य की प्रवृत्ति और गुणों पर आधारित है, न कि उनके जन्म पर। व्यक्तियों को उसके वर्ण के अनुसार कार्य करने के निर्देश हैं, जिसे उनका स्वधर्म कहा गया है। ये रहा आपका आज का दूसरा प्रश्न का MODEL-ANSWER। इसके अलावा भी आपको कुछ लगता है कि कुछ तथ्य को शामिल करना है तो आप निश्चित रूप से कर सकते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले जो छात्र अगर इस MODEL-ANSWER को ट्रांसलेट करके चेक कराना चाहते हैं तो हमारे जितेंद्र सर से आप चेक करा सकते हैं। ठीक है, चलिए तीसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था, ज्ञान मीमांसा का वर्णन कीजिए। ये आपका यहाँ से चार्वाक दर्शन प्रारंभ हो जाता है। अगर आप दर्शन शास्त्र का सिलेबस देखे होंगे तो चार्वाक दर्शन के अंतर्गत है आपका ज्ञान मीमांसा और तत्व मीमांसा। तो आइए सबसे पहले हम ज्ञान मीमांसा के बारे में बात करते हैं, उसके बाद आपका अगला प्रश्न था तत्व मीमांसा के बारे में। उत्तर, ज्ञान मीमांसा में ज्ञान के स्वरूप, स्रोत व उसकी सीमाएँ आदि पर विचार किया जाता है। चार्वाक ने अपने ज्ञान मीमांसा में ज्ञान के स्रोत पर मुख्य रूप से विचार किया है। ज्ञान की अनेक स्रोत बताए हैं और ज्ञान के लिए अनेक प्रकार के प्रमाण का भी उल्लेख किए हैं, जैसे प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण, शब्द प्रमाण। तो चार्वाक ने प्रत्यक्ष प्रमाण को सबसे प्रमुख ज्ञान का स्रोत माना है। यह था आपका ज्ञान मीमांसा के बारे में।
जो आप लोग लिखे हैं कि ज्ञान के स्रोत के रूप में केवल प्रत्यक्ष प्रमाण को ही सत्य माना है, प्रत्येक प्रत्यक्ष प्रति और कक्ष से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है आंखों के सामने। चार्वाक ने प्रत्यक्ष प्रमाण को सबसे प्रमुख ज्ञान का स्रोत माना है। इसके अलावा चार्वाक ने अन्य इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त ज्ञान को भी ज्ञान के स्रोत के रूप में स्वीकार किया गया है। तो आप वही वही बात बार बार लिखा हुआ है, वह आपके समझने के लिए है। जब आपके पास इतना शब्दावली रहेगा तो आप मेंस में लिख सकते हैं। ठीक है, एक बार और देख लीजिए ज्ञान मीमांसा क्या है। ज्ञान मीमांसा में ज्ञान के स्वरूप, स्रोत व उसकी सीमाएं आदि पर विचार किया जाता है। चार्वाक ने अपने ज्ञान मीमांसा में ज्ञान के स्रोत पर मुख्य रूप से विचार किया है। ज्ञान की अनेक स्रोत बताए गए हैं और ज्ञान के लिए अनेक प्रमाण, अनेक प्रकार के प्रमाण का उल्लेख किए हैं, जैसे प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण, शब्द प्रमाण। चार्वाक ने प्रत्यक्ष प्रमाण को सबसे प्रमुख ज्ञान का स्रोत माना है। तो ये रहा आज का तीसरा प्रश्न का MODEL-ANSWER. चौथा है तत्व मीमांसा को समझाइए। सभी छात्र MODEL-ANSWER कंप्लीट होने के बाद कमेंट बॉक्स में बताइएगा ही कि कल से आप प्राचीन इतिहास या मध्यकालीन इतिहास या भारत का आधुनिक इतिहास कौन से पार्ट पर आप MAINS ANSWER WRITTING करना चाहते हैं। कल से ही प्रारंभ करेंगे और कल से ही आपका शब्द सीमा तय रहेगी। सभी प्रारंभ हो चुका है। पहले आप सभी को शब्द सीमा की कोई लिमिट नहीं थी, आप जितना चाहते थे उतना जानते थे, उन सभी बातों को आप लिखते थे। लेकिन अब हम MAINS ANSWER WRITING में आगे बढ़ चुके हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी सीख भी गए होंगे। तो कल से सभी तैयार रहेगा, शब्द सीमा के अनुसार हम MAINS ANSWER WRITING करेंगे। और सभी जितने लोग अभी लाइव देख रहे हैं सभी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। आप रात के 10 बजे तक, चलिए 10 क्या सुबह के 3 4 4 बजे तक कमेंट करके बता ही दीजिएगा कि कल आपको प्राचीन, मध्य या आधुनिक कहाँ से प्रश्न दिया जाए। ठीक है, ताकि हमें भी प्रश्न विगत वर्षों के देखना पड़ेगा, आप जिसको बोलेंगे वहाँ से प्रश्न हम देंगे। ठीक है, तो मैं तो यही चाहूँगा कि आप लोग अभी बता दीजिएगा 10 बजे से पहले। चलिए, तत्व मीमांसा क्या है? भारतीय दर्शन में तत्व मीमांसा में मुख्य रूप से तीन तत्वों के अस्तित्व पर विचार होता है। ये हैं ईश्वर, आत्मा, जगत।
चार्वाक ने अपने दार्शनिक विश्लेषण में ईश्वर और आत्म तत्व का खंडन किया है और केवल जगत को स्वीकार किया है। जगत से आशा है विश्व से। चार्वाक के अनुसार यह जगत पृथ्वी, वायु, अग्नि और जल से बना है। ये सभी तत्व भौतिक हैं, अतः चार्वाक का दर्शन भौतिकवादी दर्शन कहलाता है। तो एक बार और देख लीजिए तत्व मीमांसा को। भारतीय दर्शन में तत्व मीमांसा में मुख्य रूप से तीन तत्वों के अस्तित्व पर विचार होता है। ये हैं ईश्वर, दूसरा आत्मा, तीसरा जगत, चौथा चार्वाक ने तीन ही है। चार्वाक ने अपने दार्शनिक विश्लेषण में ईश्वर और आत्म तत्व का खंडन किया है और केवल जगत को स्वीकार किया है। चार्वाक के अनुसार यह जगत पृथ्वी, वायु, अग्नि और जल से बना है। ये सभी तत्व भौतिक हैं, अतः चार्वाक का दर्शन भौतिकवादी दर्शन कहलाता है। तो ये रहा आज का पांच प्रश्न का MODEL-ANSWER। कल से आप सभी का भारत का इतिहास प्रारंभ हो रहा है, जो पेपर तीसरा है। अगर जीएस की बात करें तो जीएस फर्स्ट, जिसके अंतर्गत आपका पार्ट वन है भारत का इतिहास, जहां से पचहत्तर अंक के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं और यहां आप अच्छा नंबर स्कोर भी कर सकते हैं। यदि आपको तथ्य मालूम हो तो आप बिल्कुल भारत का इतिहास लिखिएगा, जो प्रीलिम्स का अध्ययन कर चुके होंगे सभी लिखिएगा भारत का इतिहास, क्योंकि यह आपका प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। तो कल आप सभी तैयार रहिएगा। दर्शन शास्त्र और भारत का आधुनिक इतिहास पढ़ना है कि प्राचीन है कि मध्यकालीन, वे आप डिसाइड करके दस बजे से पहले बताइएगा। मिलते हैं फिर कल एक नई सुबह और नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। शुभ रात्रि।